हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Balaji child development में। और उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और आज का टॉपिक है हमारा Child Development, जो हमारा प्रथम टॉपिक है। तो ये विशेष करके हम लोगों ने एक इंट्रोडक्शन के लिए चुना है, क्योंकि हमारा चैनल ही Child Development से रिलेटेड है। और वैसे तो ये नाम के लिए Child Development है, लेकिन हम इसमें कोशिश करेंगे जितने भी रिलेटेड साइंसेस हैं उन पर हम एजुकेशनली चर्चा कर सकें, इंफॉर्मेशन दे सकें, knowledge based and skill based. मैं तीन चीज़ों की इसलिए बात कर रहा हूँ, information, knowledge and skill based इस चैनल के लिए विशेष रूप से, क्योंकि हम लोगों ने देखा है कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं हमारे, चाहे वे parents हैं, caregivers हैं, स्टूडेंट्स हैं, ट्रेनीज हैं, प्रोफेशनल्स हैं, थेरेपिस्ट हैं, है ना, सभी को अलग-अलग तरह की रिक्वायरमेंट्स होती है। और इंफॉर्मेशन तो मिल जाती है सभी को, बट उसको नॉलेज में कैसे कन्वर्ट करें या स्किल बेस्ड, एप्लीकेशन बेस्ड कैसे करें, ये थोड़ा सा कमी रह जाती है। तो हम कोशिश करेंगे इस, इस चैनल के माध्यम से, इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से कि उस कमी को दूर करें, ताकि सभी तक इंफॉर्मेशन पहुंचे। आ, यहाँ पर सभी तरह के लोग जुड़ें, parents हैं तो उनको भी इंफॉर्मेशन, नॉलेज और स्किल्स मिले, और स्टूडेंट्स हैं, चाहे वे टीचिंग की तैयारी कर रहे हो या थेरेपेटिक बैकग्राउंड के हों, तो उनको भी इससे हेल्प मिले, उनको अपने एग्ज़ाम्स में प्रिपरेशन करने के लिए, या थेरेपिस्ट हों और जिनको लगता है कि भाई बहुत समय के बाद कुछ अपडेट्स चाहिए, तो कुछ अपडेट्स जो नए-नए अपडेट्स हो रहे हैं फील्ड में हमारे child development, education and therapeutics के फील्ड में, वो सब हम लोग शेयर करने का प्रयास करेंगे। और एविडेंस बेस्ड हम करने, एविडेंस बेस्ड हो, रिसर्च बेस्ड हो, ये हम लोग करने का प्रयास करेंगे। तो चलते हैं, जैसा आज का हम लोग का टॉपिक है, दिस इज Child Development, और मैं दशरथ कच्छप आप सभी का स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल में।
तो टॉपिक है हमारा Child Development, तो इसको समझने का प्रयास करते हैं व्हाट इज Child Development. तो Child Development, लोग कहते हैं Child Development तो हाँ Development विकास से संबंधित है, बाल विकास, बट क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत है इस Child Development में? क्या फिजिकल Growth केवल इसमें ज़रूरी है या कुछ और भी ज़रूरी है? तो इसमें तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है Child Development में, जो अर्थ कहता है biological, psychological and emotional changes जो होते हैं हमारे बर्थ से लेकर adolescence तक, यानी बाल्यावस्था काल, यानी जीरो टू एटीन का जो पीरियड है हमारा वो इंपॉर्टेंट है Child Development, और उसी को हम लोग Child Development कहते हैं, जीरो टू एटीन। क्योंकि ये हमारा जो होता है इसमें Growth का Growth हो रहा होता है, Growth का चांसेस होता है और मैच्योरेशन हो रहे होते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्किल्स, चाहे वो फिजिकल एबिलिटीज़ हो, cognitive abilities हो, सोशल एबिलिटीज़ हो, इमोशनल एबिलिटीज़ हो, ये शेप ले रहे होते हैं बच्चे के अंदर जीरो टू एटीन के जो एज ग्रुप होता है उसमें। और ये बहुत जितने ज़्यादा Growth होगा और जितना मैच्योर्ड होगा इस पीरियड में, उतना अच्छा बच्चे के लिए फ्यूचर के लिए होता है एडल्टहुड में, जो उसको रेडी करता है, एडल्टहुड के लिए तैयार करता है। जितना अच्छा Child Development होगा इन तीनों सेक्टर्स में, तीनों फील्ड में, I mean biological, psychological and emotional, उतना अच्छा बच्चे का विकास होगा। अब बात यह है कि क्यों, क्यों पढ़ें Child Development, है ना। तो जैसा हल्का सा हमने बताया इंट्रो में, क्यों पढ़ें, तो ये हमको मदद करता है, चाहे हम parents हों, educators हों, केयर गिवर हों या कुछ रिसर्च कर रहे हों, ये हमें समझने का, समझने की मदद करता है कि भाई बच्चों में क्या Growth हो रही है और क्या, कै, कैस, क्या क्या चीज़ें सही हैं, क्या क्या चीज़ें डेविएट कर रही है, क्या क्या चीज़ें ठीक नहीं हो सकती है इस दौरान, है ना। तो ये हेल्प करता है हमें अंडरस्टैंड करने में कि बच्चे कैसे grow कर रहे हैं, बच्चे कैसे learn कर रहे हैं, बच्चे कैसे डेवलप कर रहे हैं, और ये एक इंसाइट देता है हमें, अंदर की बात बताता है कि भाई उनकी व्यवहार, उनकी ज़रूरत और उनकी क्षमताएं क्या हैं। हम्म? तो अब सभी के अलग-अलग हो सकते हैं ना, अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स हो सकती है। अब हमने जैसे कहा कि parents, तो parents को क्या चाहिए? Parents Child Development चाहता है कि Parenting अच्छे से Parenting कर सके, है ना। उसको ज़्यादा लोग उतने ज़्यादा नहीं कर, आ, सोचते हैं कि भाई एक नॉर्मल पैटर्न है Parenting का जो हम अपने परिवार में सीखते आ रहे हैं कि इस तरह की Parenting चली आ रही है, लेकिन अगर हम कुछ साइंटिफिक बेस्ड करना चाहते हैं, है ना, तो हमको रिसर्च बेस्ड, तो उसमें हमको गाइडेंस सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो parents के लिए कि हाँ भाई, अगर किसी को कुछ इश्यूज हो रही है, parents को कुछ प्रॉब्लम्स हो रही है, बच्चों के साथ डील नहीं कर पा रहे हैं, या हो सकता है parents अपने आप को समझ रहे हो कि मैं पूरी तरीके से अच्छे से मैं सक्षम नहीं हूँ, तो मुझे क्या-क्या चिंताएँ होनी चाहिए, क्या चीज़ मुझे फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, तो ये चीज़ें parents के कॉन्टेक्स्ट में समझना चाहिए, है ना, ताकि एक पॉजिटिव रिलेशनशिप डेवलप हो सके चाइल्ड एंड parents के बीच में, हम्म, और जिसे अच्छे तरीके से गाइडेंस और सपोर्ट एज ए पेरेंट अपने अपने बच्चों को दे पाए। तो इसलिए child development is very important for parents. हम लोग सोचते हैं child development studies is only important, केवल हमें चाहिए बस प्रोफेशनल या स्टूडेंट्स के तौर पे हम किसी फील्ड में काम कर रहे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं, like as a occupational therapist, speech therapist या स्पेशल एजुकेटर या psycho as a psychologist, as a counsellor, but no, this is also called parents के नज़रिए से भी। फिर उसके बाद है एजुकेशन। अब हम लोग अगर एजुकेशनल पर्सपेक्टिव से देखें कि भाई parents के नज़रिए से तो हम लोगों ने जान लिया, लेकिन एजुकेशनल पर्सपेक्टिव क्या होता है, तो educators के लिए this is very important child development. इसलिए देखा जाए तो हर एक, चाहे वो डिप्लोमा लेवल पे पढ़ रहे हो, शिक्षक बन रहे हो प्राइमरी एजुकेशन के लिए, या बीएड पढ़ के कर रहे हो, या मास्टर्स कर रहे हो, Child Development पेपर बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए क्योंकि हम लोग teaching methods, approach, strategies, plan, lesson plan में करते हैं। तो एक अच्छे लेसन प्लान बनाने के लिए हमें Child Development की बहुत आवश्यकता है कि हम बच्चों को समझ पाएँ कि व्हाट एज दे आर, जिनके साथ उन पढ़ा रहे हैं हम, जिनको सिखा रहे हैं एनीथिंग, तो हम उनको क्या कर रहे हैं, तो करिकुलम के साथ मैच कैसे कर सकें वो अप्रोच, स्ट्रेटजीज। तो जब अगर मान लीजिए class one to five primary teacher है, तो उसको लेसन प्लान किस तरह के बनाने हैं भाई, किस तरह का डेवलपमेंटल स्टेज में है बच्चा उनका, क्लास थर्ड का है या क्लास फाइव का है या क्लास वन का बच्चा है या किंडरगार्टन का बच्चा है, तो उसके साथ कौन से अप्रोच यूज़ कर सकें, कौन से मेथड यूज़ कर सकें, उसी तरीके से उन लोग किस तरह का करिकुलम होना चाहिए। तो ये सब प्लान आउट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि Child Development हम पढ़ें। अब प्राइमरी हो गया, हो सकता है क्लास एट का बच्चा हो, तो क्लास एट के बच्चे के लिए हमको उसके उसके तरह से देखना पड़ेगा कि कौन से स्टेज में बच्चा है, क्या चीज़ उसको इंटरेस्ट लाती है, किस तरह का उसका अटेंशन स्किल होगा, किस तरह कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन कैसे डेवलप कर सकते हैं, किस तरह के मेथड्स उसके ऊपर ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। तो नेचुरल सी बात है, जितनी ज़्यादा अप्रोचेस, मेथड्स, स्ट्रेटजीज हमारी अच्छी होंगी लेसन प्लान बनाने के बाद में प्लान आउट करके, उतनी अच्छी लर्निंग आउटकम्स होंगी और उतने अच्छे टीचर हम बन पाएंगे। तो ये तो कॉन्टेक्स्ट हुआ एजुकेटर के लिए कि child development why important, child development बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे educators के लिए।